दोस्तों, अगर आप लोग भी अपने YouTube channel के लिए एक प्रोफेशनल Banner बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहना। आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग अपने YouTube channel के लिए एक प्रोफेशनल Banner किस तरह से बना सकते हैं। तो चलिए यार दोस्तों, मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोगों को Banner बनाना कैसे है। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना, जिससे हमारे चैनल के सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए यार चलते हैं अपनी Mobile स्क्रीन पर।
तो दोस्तों हम आ चुका अपने Mobile स्क्रीन पर और मैंने अभी पिक्सल लैब ऐप को ओपन करके रखा हुआ है। हम लोग जो अपना Banner बनाने वाले हैं वो बनाने वाले हैं पिक्सल लैब एप्लीकेशन से। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर राइट साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना है एंड इमेज साइज पर जाके आपको कस्टम के ऊपर क्लिक करके इसमें जो है YouTube Channel Banner का साइज सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर जल्दी से YouTube Channel Banner का साइज सिलेक्ट कर लेता हूँ। आज का Banner हम लोग manoj dey के Banner जैसा बनाने वाले हैं। सेम टू सेम तो हम नहीं बना सकते, लेकिन हाँ कुछ उसी की तरह हम लोग बनाने की यहाँ पर कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को अपने बैकग्राउंड का कलर सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको फोर्थ नंबर पर टैब पर चले जाना है एंड कलर में आपको कलर सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पर ये वाला कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो बैकग्राउंड कलर सिलेक्ट करने के बाद आपको प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है एंड फ्रॉम गैलरी पर जाकर आपको YouTube banner template को यहाँ पर ऐड करना है। तो मैं जल्दी से ये कर लेता हूँ। Banner template मैंने अपने पिक्सल लैब में ऐड कर लिया है और आप लोगों को मैं सबसे पहले बता दूं कि इस Banner को बनाने के लिए हम लोग जो टेम्पलेट यूज़ कर रहे हैं और जो भी एलिमेंट हम लोग अपने Banner को बनाने के लिए यूज़ करेंगे वो आपको कमेंट बॉक्स में पिन कमेंट में उनका लिंक देखने को मिल जाएगा, वहां से आप लोग जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन Banner बनाने के लिए आप लोगों को इस वीडियो को एंड तक देखना होगा। तो चलिए यार जल्दी से हम इस टेम्पलेट को सही से एडजस्ट कर लेते हैं। इसे एडजस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है एंड इसको आपको जो है लॉक कर देना है। इसको लॉक करने के बाद हमारा जो अब वर्क हमें करना है, यहाँ पर आपको जो है दो लाइन अगल बगल देखने को मिलने वाली है। इसमें से आपको जो फर्स्ट वाली लाइन है इसके अंडर में आपको काम करना है। तो सबसे पहले हमको शेप वाला आइकन पर चले जाना है। शेप वाला आइकन पर जाने के बाद इसका जो रेडियस है वो हमें कुछ थर्टी परसेंट के लगभग में कर देना है। तो यहाँ पर मैं इसे थर्टी परसेंट कर देता हूँ। थर्टी परसेंट करने के बाद आपको इसका कलर जो है वो येलो सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं जल्दी से इसका कलर जो है येलो सिलेक्ट कर लेता हूँ। येलो कलर सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो हमें जो है इसे कुछ इस तरह से रोटेट करना है। रोटेट करने के बाद हमें यहाँ पर इसे लगा देना है। यहाँ पर लगाने के बाद आपको करना क्या है, देखिए यार यहाँ पर आप लोग इसे जैसे सेट कर दोगे तो सेट करने के बाद आपको यहाँ पर लेयर वाले आइकन पर क्लिक करना है एंड लेयर वाला आइकन पर क्लिक करने के बाद इस लेयर को हमें जो हमारा टेम्पलेट है उसके पीछे भेज देना है। तो मैं कुछ इस तरह से इसे हमारे टेम्पलेट के पीछे भेज देता हूँ एंड ये वाला जो है हमारे टेम्पलेट के पीछे चला गया है। अब इसके बाद इसका साइज थोड़ा सा हम लोग बड़ा रख देते हैं। कुछ इस तरह से हमने इसे एडजस्ट कर लिया। इसके बाद यहाँ पर इसका हमें एक और कॉपी करना है। एंड कॉपी करने के बाद पर इसे कुछ इस तरह से सेट करना है एंड इसके बाद इस लेयर को भी हमें अपने टेम्पलेट के पीछे ले जाना है। टेम्पलेट के पीछे ले जाने के बाद ये वाला इसका काम हमारा हो चुका है, इसको हम यहीं पर रहने देते हैं। इसके बाद दोस्तों ऐसा है कि कुछ लोगों को जो है अपना Banner नहीं बना पाएंगे, तो उन लोगों को मैं बता दूं कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर आप फॉलो करके मुझे मैसेज कर देना, तो आप लोगों का जो बैनर है वो मैं खुद बना के दे दूंगा। तो कुछ इस तरह से शेप्स लगाने के बाद हमें यहाँ पर अपनी इमेज इंपोर्ट करनी है। हमारी जो पीएनजी है वो हमें यहाँ पर इंपोर्ट करनी है। तो जल्दी से मैं कर लेता हूँ, यहाँ पर इंपोर्ट वाला आइकन पर क्लिक करते हैं एंड मैं अपनी पीएनजी यहाँ पर इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो मैंने अपनी जो पीएनजी है वो यहाँ पर इंपोर्ट कर ली है एंड इसके बाद इसे थोड़ा सा क्रॉप करके इस तरह से यहाँ पर मैं इसे पीएनजी को लगा देता हूँ। लगाने के बाद हमें प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है एंड टेक्स्ट पर जाना है और यहाँ पर हमारे चैनल का जो नाम है वो हमें यहाँ पर लिख लेना है। तो मैंने अपने चैनल का नाम यहाँ पर टाइप कर लिया है। इसके बाद हमें इसे एक फॉन्ट देना है। अब फॉन्ट हम लोग वही देंगे जो कि manoj dey के बैनर में भी है। तो और ये वाला फॉन्ट जो मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ इसका लिंक भी आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इस फॉन्ट को डाउनलोड कर लेंगे। तो इस फॉन्ट का नाम है कॉशन स्क्रिप्ट रेगुलर। तो ये वाला फॉन्ट हम यहाँ पर ले लेते हैं। ये वाला फॉन्ट लेने के बाद इसे हमें बोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर बेस स्टाइल पर क्लिक करना है एंड इसे थोड़ा सा हमें बोल्ड कर देना है। बोल्ड करने के बाद कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर लगा देना है। लगाने के बाद हमें इसका जो कलर है वो सिलेक्ट करना है। तो जो हमारा एक कलर है वो तो हम व्हाइट रहने देते हैं, लेकिन जो आरएस का कलर है ये हमें चेंज करना है। तो हमें कलर वाला आइकन पर चले जाना है एंड इसके कलर को मैं जल्दी से चेंज कर देता हूँ। तो कुछ इस तरह का कलर मैंने इसका कर दिया। इसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक करना है और इसे हमें शेडो देना है। तो मैं शेडो वाला आइकन पर चले जाता हूँ एंड शेडो इनेबल करके हमें जो ब्लर रेडियस है वो तो इतना ही रखना है, लेकिन इसका जो ऑफसेट एक्स है इसको हमें थोड़ा सा माइनस करना है। इसको लगभग आपको माइनस टेन कर देना है। तो मैं यहाँ पर इसे माइनस टेन कर देता हूँ एंड जो आपको ऑफसेट वाई दिख रहा है इसको भी आपको जो ऑफसेट वाई है इसको आपको प्लस करना है। इसको आप लोग टेन प्लस कर दीजिए। इसके बाद आप लोग देख सकते हो आपके टेक्स्ट के पीछे एक बढ़िया शेडो बन रही है और इससे हमारा जो टेक्स्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। तो इसको यहाँ पर हम लोग जो है राइट क्लिक करके सेट कर देते हैं। हमारा जो चैनल टेक्स्ट है यानी कि हमारा जो चैनल नाम है वो हमने यहाँ पर लिख लिया है। इसके बाद हमें नीचे एक और हमारे चैनल पे किस तरह के वीडियोस आने वाली है वो हमें लिखना है। जैसा कि manoj dey के उसमें लिखा हुआ है यूट्यूब टिप्स टेक टिप्स, तो मैं जल्दी से यहाँ पर ये टाइप कर लेता हूँ और इसे भी हम जल्दी से ऐड कर लेते हैं। इस तरह से हमने ये टेक्स्ट ऐड कर लिया। इसके बाद हमें इस टेक्स्ट को जो है इसके नीचे लगा देना है। जो हमने हमारा चैनल नाम लिखा है उसके नीचे कुछ इस तरह से हमें लगा देना है। तो हमारा जो काम है वो लगभग फिफ्टी परसेंट हो चुका है। इसके बाद आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर यूट्यूब के आइकन को लाना है एंड दो यूट्यूब आइकन आपको यहाँ पर लगाना है। तो मैं जल्दी से यहाँ पर प्लस वाला आइकन पर चला जाता हूँ, फ्रॉम गैलरी पर जाता हूँ और अपने यूट्यूब का आइकन ले लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपना यूट्यूब का आइकन ले लिया है एंड लेने के बाद इसे कुछ इस तरह से हमें एडजस्ट करके और यहाँ पर थोड़ा सा इसे रोटेट करके और यहाँ पर आपको लगा देना है। जो हमने लोगो लिया है उसे कुछ इस तरह से मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। इस लोगो को लगाने के बाद हमें इसका एक कॉपी करना है एंड कॉपी करने के बाद इसे हमें ऊपर के साइड लगाना है। तो इस लोगो को रोटेट करके हम लोग कुछ इस तरह से यहाँ पर लगा देते हैं। यहाँ पर लगाने के बाद हमें अब अपना इंस्टाग्राम यूजर नेम यहाँ पर लिखना है। तो सबसे पहले तो हमें अपना इंस्टाग्राम का जो लोगो है वो यहाँ पर लाना है। तो जल्दी से मैं अपना इंस्टाग्राम का लोगो ले लेता हूँ एंड लोगो लेने के बाद कुछ इस तरह से इसे यहाँ पर ऐड कर लेते हैं। लोगो लाने के बाद जो है हमें कुछ इस तरह से यहाँ पर इसे एडजस्ट करना है एंड एडजस्ट करने के बाद अब हमें अब अपना यूज़र नेम लिखना है जो हमारा इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है। तो यहाँ पर हमें प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है, टेक्स्ट पर क्लिक करना है एंड टेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें इंस्टाग्राम का यूज़र नेम लिख देना है। तो मैं अपने इंस्टाग्राम का यूज़र नेम यहाँ पर जल्दी से लिख लेता हूँ।
एंड इंस्टाग्राम यूजर नेम लिखने के बाद आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर इसे लगा देना है। हमें इसका कलर जो है चेंज कर देना है। तो येलो पर जो कलर सही रहता है वो रहता है ब्लैक, तो हम इसे ब्लैक कलर दे देते हैं। एंड ब्लैक कलर देने के बाद हमारा जो काम है वो लगभग हो चुका है। अब हमारा जो हमने पीएनजी लगाई थी, यानी कि हमारी कैरेक्टर पीएनजी लगाई थी, उसके पीछे हमें एक शेडो ऐड करनी है। तो शेडो ऐड हम लोग जल्दी से कर लेते हैं। तो शेडो ऐड करने के लिए प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है, गैलरी पर जाना है और आपके गैलरी से आप लोग शेडो ऐड कर सकते हो। और इनका लिंक जो है आपको कमेंट बॉक्स में मिल ही जाएगा, तो वहां से आप डाउनलोड कर लेना है। तो इस शेडो को हम लोग कुछ इस तरह से यहाँ पर लगा देते हैं। लगाने के बाद इसका जो कलर है आपको कलर वाले ऑप्शन पर जाना है और कलर इनेबल करने के बाद आपको इसे व्हाइट कलर दे देना है। एंड व्हाइट कलर देने के बाद आप लोग कुछ इस तरह से इसे एडजस्ट कर लेंगे। एंड शेडो का कलर सिलेक्ट करने के बाद हमें लेयर वाले ऑप्शन पर जाना है एंड इसे हमारे जो पीएनजी है उसके पीछे ले जाना है और साथ ही में इसे हमारे टेम्पलेट के पीछे भी ले जाना है। तो हम लोग इसे सबसे नीचे यहाँ पर सेट कर देते हैं। एंड इसे पीछे ले जाने के बाद आप लोगों को जो है इसको सही तरह से एडजस्ट आप लोग फिर भी कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ पर एडजस्ट कर देते हैं। और अब हमारा जो बैनर है वो यहाँ पर बन के कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको सिंपली सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद सेव एज इमेज पर आपको जाना है एंड इसे कस्टम की जगह पर आपको जो है अल्ट्रा पर सेव करना है। अल्ट्रा पर सेव करने के बाद आपको जो है सेव टू गैलरी कर देना है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है इस वीडियो को यहाँ तक देखने के बाद आप लोग भी बैनर बनाना सीख गए होंगे। अब हम लोग इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और हम लोग मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।